हेलो तो स्वागत है आप सबका TEAMS4WIN में। बात करने वाले हैं अपना आज के लिए एक और जो मैं बोलूँगा कि एक तरीके से वर्चुअल नॉकआउट मैच ही है ये भी बांग्लादेश और यहाँ से अफगानिस्तान के लिए। हालांकि देखो इस मैच का जो रिजल्ट है ना वो थोड़ा इंडिया और ऑस्ट्रेलिया वाले मैच पर भी डिपेंड करेगा। अब चूँकि अभी मैच चल रहा है तब मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो आपको मैं दो कंडीशन बताता हूँ क्योंकि मेरे को मैच का रिजल्ट नहीं पता है ना इंडिया ऑस्ट्रेलिया वाले का। तो अगर ऑस्ट्रेलिया जीत जाती है तो भी अफगानिस्तान के पास में मौका रहेगा, बट कंडीशन ये कि अफगान जो ऑस्ट्रेलिया में बहुत छोटे मार्जिन से जीते और अफगानिस्तान को एक बढ़िया मार्जिन से जीतना पड़ेगा बांग्लादेश से, ठीक है, तब जाके यहाँ से अफगानिस्तान क्वालिफाई कर सकती है। और अगर यहाँ से ऐसा हो जाता है कि जो ऑस्ट्रेलियन टीम है वो हार जाती है तो बांग्लादेश को सिर्फ मैच जीतना है, वो कितने से जीते चाहे एक रन से जीते, सिर्फ मैच जीतना है, उनके लिए कंडीशन रहने वाली है। तो एक वर्चुअल नॉकआउट की तरह ही रहेगा अफगानिस्तान के लिए। तो अब क्या इस मैच में इंपॉर्टेंट चीज़ें बनती है, जैसे देखो कल का जो मैच रहा बढ़िया गया, आ, साउथ अफ्रीका वाला भी यहाँ से, वैसे ही आज के लिए भी है, ठीक है। रोस्टन चीज़ वगैरह देखो कल बताए थे आपको, ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट वो बनने वाले हैं लेफ्ट हैंडर्स की वजह से। आज भी कुछ ना कुछ जो स्पिनर है वो इंपॉर्टेंट बनेंगे। अब वही बातें करेंगे कौन से स्पिनर इंपॉर्टेंट बनने वाले कौन से नहीं है, क्या प्रेडिक्शन होती है, सारी चीज़ें। तो ध्यान से वीडियो को आखिर तक देखना। आखिरी मैच है सुपर एट का और ज़बरदस्ती जाने वाला है, इसके बाद तो फिर सेमीफाइनल की बातें होगी। तो चलते हैं ज़रा मैच को, बट उससे पहले आपको मैं एक और ज़बरदस्त एक ऑफर के बारे में बताता हूँ। देखो ग्रैंड लीग तो आप खेल ही रहे हो, ग्रैंड लीग के लिए ही आज एक ऑफर है कि भाई दो टीम आप लगा सकते हो मेगा ग्रैंड लीग में, वो भी सिर्फ और सिर्फ एक रुपये में। हाँ, सिर्फ एक रुपये में दो टीम लगा पाओगे और प्राइज़ रहेगा जीतने के लिए बहुत बड़ा। तो अब क्या है कैसे है सारी चीज़ें उसके बारे में आगे बात करेंगे वीडियो में, तो देखते रहना। बाकी वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो फटाक से वो भी कर लो, ठीक है। और साथ साथ Telegram Channel का लिंक भी है डिस्क्रिप्शन में, वो भी ज़रूर ज्वाइन कर लेना। काफ़ी सारी जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स वगैरह वहाँ पर आती है और एक गिव अवे का सवाल भी आएगा आगे, तो वो भी ध्यान से देखते रहना। आज बड़ा सिंपल सा सवाल पूछा था कि आप लोग गिव अवे जीत पाओ। मैं देख रहा हूँ क्योंकि काफ़ी दिन से ना यार गिव अवे के जो विनर्स है वो नहीं बन पा रहे हैं। कुछ बनते हैं मल्टीपल आईडी वाले, ठीक है, उनको विनर नहीं बना सकते। फिर आते हैं आंसर जो थोड़े गलत होते हैं, आसपास भी नहीं होते, तो उनको विनर। तो आज के लिए मैंने सवाल ना बड़ा सिंपल सा रखा है, तो ध्यान से सुनना ताकि भाई आप जल्दी से जल्दी जवाब देके विनर बन सको। देखो छः बजे रहेगी वैसे इस मैच की हेडलाइन, Kingstown St Vincent में होगा। छः मैचेस में सब तक पांच बैटिंग फर्स्ट ने जीते हैं। यहाँ पर बैटिंग फर्स्ट का भाई दबदबा रहा है इस ग्राउंड पर, बड़ी सिंपल सी बात है। जो रिसेंट मैच रहा था ना अफगानिस्तान ऑस्ट्रेलिया का, वो भी अफगानिस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए जीत लिया था। हालांकि अफगानिस्तान ने कहीं ना कहीं बैटिंग में वो थोड़ा सा चोक कर दिया, क्योंकि वो तेरह चौदह ओवर में नाइन्टी सिक्स या नाइन्टी या हंड्रेड के आसपास रन थे, वो भी बिना विकेट खोए। बट उसके बाद में फिर कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलिया की बढ़िया बॉलिंग वन फोर्टी एट पर रुक गए, बट उससे ज़्यादा शर्मनाक ये रहा कि ऑस्ट्रेलिया वन ट्वेंटी सेवन पर ऑल आउट हो गई यहाँ से। तो पहले बैटिंग करने वाली टीम कामयाब रहती है। इवन यहाँ पर एक सौ छः का टारगेट भी डिफेंड हो गया था, ठीक है। उसके बाद में एक सौ पंद्रह है, ये भी टारगेट डिफेंड हो गया था, एक रन से साउथ अफ्रीका जीत गई थी। और यहाँ पर वन फिफ्टी नाइन का टारगेट डिफेंड हो गया था। चार मैचेस हो चुके हैं इस वर्ल्ड कप में इस ग्राउंड पर, चारों डिफेंड करने वाली टीम ने जीते हैं। आज भी अगर बांग्लादेश थोड़ी समझदारी मेरे ख्याल से अगर दिखाए तो वो टॉस अगर जीत जाते तो पहले वो बैटिंग करना चाहेंगे। अफगानिस्तान को तो बड़ा क्लियर रहने वाला, अफगानिस्तान वालों को अंदाज़ा है यहाँ पर क्या हो सकता है, तो वो तो टॉस जीतकर पहले बैटिंग ही लेंगे।
विकेट्स की बात करें तो 34 विकेट पेसर्स के हैं, 26 विकेट स्पिन के हैं, जिसमें स्पिन के अभी तक तो भाई विकेट जो है बराबर रहे और स्पिनर यहाँ पर अच्छा कर सकते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। स्लोअर वन और जो स्पिनर है वो यहाँ पर बढ़िया करते हैं, इतनी आसान बैटिंग रहती नहीं है। पेसर्स के पहली इनिंग में 13, सेकंड में 21 है। 21 विकेट्स इसलिए है क्योंकि टीम्स ने जो है वो टारगेट चेज करने दिया नहीं है और सेकंड टीम के जो विकेट है वो फिर ज़्यादा गिरते हैं, इस वजह से। बाकी अगर हम प्लेइंग इलेवन की यहाँ से बात करें तो अफ़गानिस्तान को भाई जो उनका लास्ट टू लास्ट मैच था उसमें थोड़ी सी अकल लग गई, जो इंडिया के साथ में हारे थे, तो उन्होंने वापस वही अपने चेंजेस यहाँ से ला दिए, जैसे कि इब्राहिम ज़ादरान और गुरबाज को ओपन करा के। इन्होंने देखा कि जज़ाई के साथ तो जमा नहीं कुछ, आ, मामला जो था थोड़ा उल्टा पड़ गया खुद के ऊपर, तो इन्होंने वापस से गुरबाज और ज़ादरान को ओपनिंग के लिए लगाया, जिसमें कि भाई दोनों ने यहाँ से बढ़िया किया। साठ रन इन्होंने बनाए, फिफ्टी वन बनाए थे इब्राहिम ज़ादरान ने। आज के लिए भी दोनों ओपनर अपने पास में बढ़िया चॉइस यहाँ से बन जाते हैं। उसके बाद में रहेंगे ओमर ज़ाई, दो रन एक विकेट। फिलहाल के लिए उमर ज़ाई के विकेट ना उतने ज़्यादा देखने को मिले नहीं और बॉलिंग भी थोड़ी कमी देखने को मिली, कभी कभार कई काफ़ी करा दिए, कभी ऐसा है कि सिर्फ एक ही ओवर दिया गया। बाकी डिसेंट ऑप्शन उमर ज़ाई बनते हैं, बैटिंग मोस्टली आपको तीन या चार नंबर पर ही करता हुआ नजर आएगा एंड बॉलिंग भी मोस्टली करता हुआ आ जाएगा नजर। बाकी उसके बाद में करीम जनत है, ज़्यादा भरोसा कर नहीं सकते, एक मैच में इन्होंने बॉलिंग की है, बाकी जो है बैटिंग देख रहे हो ये भी बड़ी नीचे थी। लास्ट मैच में वापस ये लाए गए नजीबुल्लाह ज़ादरान की जगह पर, बैटिंग इनको ऊपर थमाई गई। अब चूंकि ये नजीबुल्लाह ज़ादरान की जगह पर आए हैं ना, तो इस वजह से हो सकता है आपको या तो ये चार पर ही बैटिंग करते हुए दिख जाएगा लास्ट मैच की तरह, या फिर हो सकता है आपको छः नंबर पर बैटिंग करते हुए दिखे। लास्ट मैच जैसे जब पहले खेल रहा था आठ नंबर पर, तो वो नहीं दिखेगा, छठे नंबर पर मोस्टली बैटिंग के लिए आ सकता है करीम जनत। उसके बाद में यहाँ से गुलबदीन नईब है, जीरो रन और चार विकेट पिछले मैच में। तो मैं बोलूँ गुलबदीन नईब क्या ही बॉलिंग डाल रहा था बंदा, इन स्विंग जा रही है, स्लोअर वन अच्छी जा रही है, कटर्स अच्छी डाल रहा है, अब गजब ही कर दिया। तो और इस मैच में भी चूँकि पिछले में ऐसे बढ़िया विकेट इन्होंने निकाले हैं, बॉलिंग करनी चाहिए। हालांकि पूरा मैं हंड्रेड परसेंट यकीन के साथ मैं नहीं बोलूँगा कि करेगा, क्यों? क्योंकि इसने विकेट तो भाई यहाँ भी लिए थे दो दो विकेट, अगले मैच में इसको बॉल को हाथ तक नहीं लगाने दिया था। तो और पिछले में अभी चार विकेट लेके आए, मोस्टली आज भी कराते हुए दिख जाएगा। नाइन्टी परसेंट मैं बोलूँगा चांसेस पूरे रहने वाले हैं कि गुलबदीन नहीं दो ओवर तो कराएगा ही कराएगा। महंगा साबित हो जाता है तो दो से ज़्यादा शायद ना करे, बट अगर सही बॉलिंग डाली तो भाई वो चार भी आ सकते हैं जैसे लास्ट मैच में आए थे, ठीक है। एंड बाकी उसके बाद में यहाँ से मोहम्मद नबी है, मोहम्मद नबी आज के लिए कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट बनेगा। सामने वाली टीम में लेफ्ट हैंडर्स काफ़ी और आपको पता है इस पिच पर स्पिन अच्छा करती है, ठीक है। तो यहाँ से मोहम्मद नबी आज के लिए काफ़ी एक बढ़िया ऑप्शन यहाँ से निकल कर आ जाते हैं एंड कहीं ना कहीं वो डिफरेंशियल कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप मिनी ग्रैंड लीग ग्रैंड लीग के लिए जा सकते हो। नेक्स्ट फिर राशिद खान है, आग बंद करके पिक करने वाला ऑप्शन है राशिद खान तो ऐसे पिचेस पर। और इसके बाद में यहाँ से करोटे है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, एक ही ओवर कराया था, थोड़ा सा महंगा साबित हुआ, दस से ज़्यादा रन दिए थे तो फिर एक ही ओवर कराएगा। पिछले मैच में ना काफ़ी बॉलर रहे थे, जैसे नूर अहमद से पिछले मैच में सिर्फ एक ही ओवर बॉलिंग कराई गई थी और फिलहाल के लिए नूर अहमद इस टूर्नामेंट में उतना कुछ खास दिखा नहीं है, जीरो विकेट एक मैच था जिसमें एक विकेट है, बाकी पिछले तीन मैचेस विकेट लेस है जिसमें इस मैच में तो बॉलिंग सिर्फ एक ही ओवर हुई थी। बाकी भी इन दोनों में से भी एक मैच था जिसमें सिर्फ एक दो ओवर ही इनसे डलवाए गए। तो नूर अहमद के नाम उतने अभी तक विकेट्स देखने को मिले नहीं है, ठीक है। बाकी उसके बाद में नवीन उल हक, फजल हक फरूकी ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट बनने वाले दोनों ही बॉलर्स कमाल की फॉर्म में फिलहाल के लिए दिख रहे हैं। फजल हक फरूकी फिर भी ऐसा ही कि विकेटलेस दो मैच में चले गए अब, बट नवीन उल हक तो एकदम विकेटलेस गया ही नहीं बंदा, एक ना एक विकेट निकाले रहा। लास्ट मैच में भी तीन विकेट देखने को मिल गए थे। तो ये है अफगानिस्तान की तरफ से जो प्लेइंग इलेवन देखने को मिलते हैं। स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले लेना यहाँ से। आ, बाकी देखो अगर बेंच की बात करें तो नजीबुल्लाह ज़ादरान है, मोहम्मद इशाक, फरीद अहमद और हज़रतुल्लाह ज़ज़ाई। मोस्ट प्रॉब्ली अफगानिस्तान की तरफ से मेरे को नहीं लगता भाई कोई भी चेंज आपको जो है यहाँ से देखने को मिलने वाला है। नेक्स्ट अगर हम बात करें ओवर्स के ऊपर, अब जो कि पिछले मैच में इन्होंने भाई सेकंड बॉलिंग कराई थी और वो पूरा का पूरा सिचुएशन के ऊपर डिपेंड टाइप बॉलिंग थी कि भाई जैसे सिचुएशन है उस हिसाब से फिर बॉलर आ रहा है। तो इस बॉलिंग को बहुत ज़्यादा सीरियसली मत लेना, बस ये चीज़ आप मान के चल सकते हो कि नवीन उल हक और फजल हक फरूकी नई बॉल के साथ में डालेंगे। नई बॉल के साथ में ही हो सकता है नवीन उल हक या फजल हक फरूकी में से कोई एक थोड़ा लेट आए, मोस्टली वो चांस नवीन उल हक के बनेंगे और फजल हक फरूकी प्लस मोहम्मद नबी देखने को मिल सकता है क्योंकि सामने रहेगा लेफ्ट हैंडर, ठीक है। ये वाली चीज़ आपको शुरुआत में होती हुई दिख सकती है। डेथ बॉलिंग आपको नवीन उल हक से देखने को मिल जाएगी, एक और फजल हक फरूकी से आएगा और बाकी एक और मैं बोल सकता हूँ कि या तो गुलबदीन नहीं बजाएगा या फिर वो सोलहवां सत्रहवां ओवर राशिद खान या नूर अहमद के पास में जाने वाला है, ठीक है। तो ये चीज़ें रहने वाली है। बाकी जैसे पिछले मैच में खरोटे ने एक ओवर कराया था, नबी आज के लिए एक से ज़्यादा ओवर करा सकता है, ओमर ज़ाई हो सकता है भाई एक ओवर या दो ओवर ही कराए, ठीक है। और गुलबदीन नहीं भी यहाँ से चांसेस पूरे रहने चाहिए वैसे तो इनके दो से तीन ओवर डालने के। नेक्स्ट आते हैं ज़रा अपने दूसरी टीम के ऊपर, अब बात करते हैं दूसरी टीम की अगर हम बात करें, बट उससे पहले एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि भाई जैसा मैं शुरू में बोल रहा था कि दो टीम आप मेगा ग्रैंड लीग में लगा सकते हो, वो भी सिर्फ और सिर्फ एक रुपये में ये ऑफर है My11Circle पर, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, तो जल्दी से जाके डाउनलोड कर लेना। और जो आप ग्रैंड लीग की टीम तो लगाओगे, यहाँ पर जो आपके लिए प्राइस रहेगा ना विन करने के लिए, वो भी एक करोड़ रुपये रहने वाला है। तो सोचो कितनी बड़ी बात है नहीं, एक करोड़ रुपये जीतने को मिल जाएगा, वो भी सिर्फ दो रुपये में। चांस तो बनते हैं देखो, अब ग्रैंड लीग है तो वो हंड्रेड परसेंट तो है नहीं कि विन रेट होगा, बट चांस ज़रूर है। और सोचो दो रुपये में अगर एक करोड़ जीत गए तो फिर क्या ही ज़बरदस्त मज़ा ही आ जाना नहीं। और साथ साथ यहाँ पर आपके लिए पहला deposit पहला deposit जो आप करोगे तो आपके लिए बीस परसेंट एक्स्ट्रा कैश भी है। बट ये करने के लिए आपको जो है डिस्क्रिप्शन में कोड दिया हुआ है, उसका ज़रूर यूज़ करना। deposit के टाइम अप्लाई कर लेना तो बीस परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिल जाएगा। मतलब जैसे आप हज़ार deposit करते हो तो दो सौ रुपये मेरी तरफ से, मतलब बीस परसेंट एक्स्ट्रा, और बारह सौ रुपये आपके वॉलेट में आएंगे, और साथ साथ पंद्रह सौ रुपये का कैश बोनस भी है, ये बिल्कुल अलग से। तो हुई ना ज़बरदस्त चीज़ है, तो फटाफट से जल्द जल्दी जाके डाउनलोड कर लेना, My11Circle डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा लिंक। बाकी देखो अगर बात करें यहाँ से बांग्लादेश टीम की, तुम्हें पता है मैथमेटिकली अगर देखा जाए ना तो बांग्लादेश भी क्वालिफाई कर सकती है, सोचो, बट उसके लिए क्या है, ऑस्ट्रेलिया को भी हारना पड़ेगा, ठीक है, वो भी अच्छे बड़े मार्जिन से, और इवन इनको बांग्लादेश को भी हराना पड़ेगा एक बड़े मार्जिन से। हाँ दो केस है जहाँ कर सकते हैं, ठीक है, बट वो एक मैं बोलूँगा काइंड ऑफ इम्पॉसिबल थिंग थोड़ी बांग्लादेश के लिए हो जाएगी, बट वही है मैथ्स के हिसाब से देखा जाए थोड़ा कैलकुलेटर यूज़ करके तो हो तो ये भी सकते हैं।
आ, बाकी अगर बात करें यहाँ से तंजिद हसन, लिटन दास है यहाँ से भाई उनतीस, तेरह और सोलह इन्होंने बनाए हैं। लिटन दास उतनी अच्छी फॉर्म में रहे नहीं है पहले मैच के अलावा। तंजिद हसन वही है, शुरुआत सही की थी बट उसके बाद वो भाई ने ऐसा ज़बरदस्त टेस्ट मैच खेला, इकतीस बॉल बना, इकतीस बॉल ले लिए थे उनतीस रन बनाने के लिए। आ, बाकी तंजिद हसन हो सकता है शुरुआत में आज आपको नबी के हाथों या फिर फजल हक फरूकी के हाथों आउट होता हुआ दिख सकता है। उसके बाद में नजमुल हुसैन शांतो है, पिछले दो मैच में रन आए हैं, ये इकतालीस फिर भी ठीक थे, ये चालीस तो मैं बोलूँगा कैच ड्रॉप हो गई थी, उस चक्कर में बढ़िया यहाँ से शांतो की किस्मत चमके और चालीस बना गया। पर ठीक है, आज के लिए ऑप्शन आपके पास में ज़रूर रहेगा शांतो को पिक करने का। उसके बाद में शकीब अल हसन है, इंपॉर्टेंट रहेगा, नई बॉल के साथ में बॉलिंग डाल सकता है। बाकी बैटिंग से अब तक रन तो एक ही मैच में देखने को मिले। विकेट की बात करें, दो मैच में तो बॉलिंग कराई नहीं गई, पिछले मैच में कराई थी, एक विकेट इन्होंने निकाला था। उसके बाद में यहाँ से ताउद हृदय है, चालीस भाई इनकी तरफ से देखने को मिले। सॉरी माफ़ करना, पिछले मैच में जल्दी आउट हो गया था ये, ठीक है, चालीस नहीं, पिछले मैच में जल्दी आउट हो गया था। उससे पहले दो इनिंग इन्होंने बढ़िया खेली थी। नेक्स्ट और महमूदुल्लाह है, तेरह रन जीरो विकेट, दो रन, तेरह रन जीरो विकेट, उससे पहले पच्चीस रन एक विकेट। और आज के लिए देखो महमूदुल्लाह बॉलिंग तो कर रहा है, एक मैच में नहीं कराई थी, आज के लिए थोड़े कम चांस लगते हैं बॉलिंग कराने के। उसका सिंपल सा रीज़न है, अफगानिस्तान की टीम में कोई भी लेफ्ट हैंडर है ही नहीं, ठीक है, बिल्कुल भी एकदम वो छठे सातवें नंबर तक बैटिंग आती है और वहाँ तक आपको कोई लेफ्ट हैंडर देखने को नहीं मिलता है। नजीबुल्लाह सात रन था बट स्टिल इन्होंने फिलहाल के लिए तो उसको बैठा दिया। आ, बाकी यहाँ से जाकिर अली है। हालांकि एक चीज़ और बता दूं, महमूदुल्लाह का जो रिकॉर्ड है बैटिंग से वो काफ़ी ठीक है अगेंस्ट अफगानिस्तान, इसने बैट से ज़रूर रन बनाए हुए, तो आपके लिए एक वहाँ ऑप्शन हो सकता है महमूदुल्लाह को पिक करने का। जाकिर अली को वापस लाए और एक रन बना कर गया जाकिर अली। उसके बाद में यहाँ से मेहंदी हसन है, अब वही है, शुरुआत पिछले मैच में तो मेहंदी हसन से कराई गई थी क्योंकि इंडियन ओपनर्स को स्पिनर्स आउट कराने की कोशिश, बट मेहंदी हसन दोनों मैच में नाकामयाब रहा और आज के मैच में भी बॉलिंग I don't think उतना ज़्यादा कुछ खास आपको देखने को मिलने वाली है। नेक्स्ट फिर यहाँ से रिशाद हुसैन है, हाँ ये फिलहाल के लिए बॉलिंग बढ़िया कर रहा है, विकेट्स वगैरह भी निकाल रहा है, ठीक ठाक लाइन लेंथ भी डाल रहा है। पिछले मैच में थोड़ी कुटाई हो गई बट स्टिल काफ़ी सही बॉलिंग जो अभी तक रिशाद हुसैन की तरफ से देखने वाले, सिर्फ एक मैच है जिसमें ये विकेटलेस गए और साथ ही साथ रिशाद हुसैन के साथ में एक वो एडवांटेज ये आ जाता है कि बैटिंग भी थोड़ी बहुत कर लेता है, ठीक है, तो इस वजह से रिशाद हुसैन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी मुस्ताफिजुर या तंजिम हसन शकीब में किसी एक के साथ में जा सकते हो। फिलहाल के लिए तो शकीब की बॉलिंग ज़्यादा बेहतर रही है मुस्ताफिजुर रहमान से। रहमान का अच्छा खासा फॉर्म चल रहा था बट पिछले दो मैच से है विकेटलेस, और तंजिम हसन शकीब जो है वो काफ़ी बढ़िया बैटिंग सॉरी बॉलिंग करते हुए भी नजर आ रहा है, विकेट्स वगैरह काफ़ी ठीक है, तो ज़्यादा सेफ चॉइस तो यहाँ से शकीब ही बनता है। और उसके बाद में बेंच की बात करें तो तस्कीन अहमद बेचारे का एक मैच खराब गया, बाहर बैठा दिया, ये किसी ने नहीं देखा, पिछले बारह तेरह मैच से विकेट निकालता हुआ आ रहा है। बाकी यहाँ से सौम्य सरकार है, तनवीर इस्लाम, शरीफुल इस्लाम रहेंगे, हो सकता है शरीफुल इस्लाम को मौका मिल जाए इस मैच में जाकिर अली वगैरह की जगह पर, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं ज़रा ओवर्स के ऊपर, तो वही मेहंदी हसन, शकीब अल हसन ने पिछले मैच में तो नई बॉल के साथ में बॉलिंग की थी, इस मैच में क्या हो सकता है? इस मैच में आपको शकीब नई बॉल के साथ में बॉलिंग करते हुए नजर आ सकता है, साथ में शकीब अल हसन बॉलिंग कर सकता है, ठीक है। ये दो, एक वो स्पिन और वो पेस वाला कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिल सकता है। उसके बाद में यहाँ से मुस्ताफिजुर रहमान है, मिड ओवर्स में आपको रिशाद हुसैन, मेहंदी हसन बॉलिंग करते हुए नजर आ जाएंगे। और अगर शरीफुल इस्लाम आता है तो फिर आपको तंजिम हसन शकीब प्लस शरीफुल इस्लाम, ये दोनों नई बॉल के साथ में बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे।
नेक्स्ट आते हैं इस वेन्यू पर, तो देखो ऐसा है कि भाई दोनों टीम्स का रिकॉर्ड अभी तक हंड्रेड परसेंट रहा है। अफगानिस्तान ने एक मैच खेला जीता है, बांग्लादेश ने दो मैच खेले उन्होंने भी जीते हैं। और वहीं पर अगर मैं बात करूँ हेड टू हेड स्टैट्स की, तो भाई टोटल इन दोनों टीम्स के बीच में ग्यारह मैचेस हो चुके हैं, बांग्लादेश ही पीछे निकल कर आती है। ग्यारह में से अब तक बांग्लादेश पाँच जीत पाई है और छः जीते हैं अफगानिस्तान की टीम ने, ठीक है। एंड नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ से हेड टू हेड लीडर्स की, तो नबी देखने को मिल जाते हैं दस इनिंग में भाई अब तक दो सौ उन्नीस रन है इकतीस के एवरेज के साथ में। महमूदुल्लाह आप देखो आठ मैच में वन नाइन्टी फोर है, ट्वेंटी फोर के एवरेज के साथ में, ठीक है। अब जिस तरह की फिलहाल के लिए महमूदुल्लाह की बैटिंग रही मैं बोल सकता हूँ यही रन काफ़ी ज़्यादा लग रहे हैं मेरे को तो। इसके बाकी शकीब अल हसन ने ग्यारह मैच में वन एटी फाइव रन है सिर्फ, और लिटन दास ने नौ मैच में वन सेवेंटी थ्री बनाए हैं। हजरतुल्लाह जज़ाई ने सात मैच में एक सौ अड़तालीस बनाए अगेंस्ट बांग्लादेश। नजीबुल्लाह ज़ादरान आठ मैच में एक सौ चौंतीस, और फिर आता है अजमतुल्लाह ओमरजाई जिसने तीन मैच में भाई सेवेंटी एट रन बना रखे हैं अगेंस्ट बांग्लादेश, ठीक है। तो ये रहते हैं फिलहाल के लिए head to leaders. Bowling section की बात करें तो राशिद खान है जिसने एकदम तहलका मचाया हुआ है, दस मैच में अट्ठारह विकेट्स हैं। शकीब अल हसन की बॉलिंग भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रही है अफगानिस्तान के अगेंस्ट में, ग्यारह मैच में पंद्रह विकेट। अजमतुल्लाह ओमरजाई ने भी जब जब बॉलिंग की है तब तब विकेट निकाले हैं, तो पाँच मैच में भाई आठ विकेट उसके नाम भी है। करीम जनत आठ मैच में सात विकेट है, फिलहाल के लिए बस बॉलिंग का उतना भरोसा नहीं है करीम जनत का। फजल हक फरूकी पाँच मैच में छः विकेट है। नबी थोड़ा सा विकेट लेस गया है, थोड़ा नहीं ज़्यादा गया, दस मैच में पाँच विकेट है हालांकि नबी के नाम। मुस्ताफिजुर रहमान भी सात मैच में अब तक पाँच विकेट के साथ में। तो ये रहता है फिलहाल के लिए जो अपने हेड टू लीडर्स है बॉलिंग सेक्शन से। वहीं पर अगर हम बात करें प्लेयर बैटल की, तो भाई ऐसा है कि नजीबुल्लाह ज़ादरान अगेंस्ट शकीब अल हसन यहाँ से तीन बार अपनी जो है विकेट गंवा चुका है। आ, दूसरी तरफ करीम जनत है जो तस्कीन अहमद के अगेंस्ट में दो बार आउट हुआ है। इब्राहिम ज़ादरान को शकीब अल हसन ने दो बार आउट किया, तो अगर नई बॉल के साथ में शकीब अल हसन आता है बॉलिंग करने, चांसेस है कि इब्राहिम ज़ादरान को आउट कर सकता है। वहीं पर अगर गुरबाज की बात करें, गुरबाज को तस्कीन ने सबसे ज़्यादा परेशान किया है। इवन शकीब अल हसन के अगेंस्ट में भी वो स्ट्राइक रेट हंड्रेड का नहीं है, बाईस बॉल में बीस रन बनाए हैं। और मुस्ताफिजुर रहमान से दो बार आउट हो चुका है। अजमतुल्लाह ओमरजाई अगेंस्ट मुस्ताफिजुर रहमान यहाँ से दो बार आउट हुआ है। नबी की बात करें, शकीब ने दो बार आउट किया है और मुस्ताफिजुर रहमान ने भी दो बार आउट किया हुआ है, ठीक है। शकीब के अगेंस्ट में ज़्यादातर जो अफ़गानिस्तान के बैटर्स हैं उनका रिकॉर्ड ज़्यादा अच्छा नहीं है, या तो स्ट्राइक रेट बहुत कम है या विकेट गंवा दिया है। बाकी लिटन दास है अगेंस्ट ओमरजाई तीन बार आउट हो चुका है। महमूदुल्लाह अगेंस्ट राशिद खान तीन बार आउट हो चुका है। सौम्य सरकार को ओमरजाई ने दो बार आउट किया और हृदय को आ, करीम जनत ने दो बार और ओमरजाई ने भी यहाँ से दो बार आउट किया हुआ है भाई। टीम की बात करें, टीम में मैंने रखा है फिलहाल के लिए गुरबाज को एज अ कैप्टन किया है सीधा। बैटर सेक्शन में इब्राहिम ज़ादरान है, नजमुल हुसैन शांतो, चाहो तो हृदय आपके पास में एक ऑप्शन बनता है यहाँ से पिक करने के लिए। शकीब अल हसन, महमूदुल्लाह, मोहम्मद नबी है, गुलबदीन नईब और यहाँ से राशिद खान हो जाता है। तंजिम हसन शकीब, नवीन उल हक और फजल हक फरूकी को पिक किया हुआ है। तो ये जाते टीम। कैप्टन क्या कहाँ गया हमारा कैप्टन? कैप्टन क्या है गुरबाज को, वाइस कैप्टन किया मैंने राशिद को। एक अफगानिस्तान फेवर में कहीं ना कहीं जा रहा हूँ इस मैच में। बाकी अगर एक डिफरेंशियल कैप्टन ढूंढ रहे हो तो फिर वो आपके पास में शकीब अल हसन यहाँ से बन जाता है, ठीक है। जिसका जैसे मैंने आपको बताया कि बांग्लादेशी जो सॉरी अफगानिस्तानी जो बैटर हैं उनका ज़्यादा अच्छा रिकॉर्ड यहाँ से देखने को मिलता नहीं है।
ठीक, तो ये हो जाती है फिलहाल के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी यार आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाक से कर लो। और गिव अवे का सवाल ढूंढ रहे थे वो मैं अभी पूछ लेता हूँ। तो गिव अवे का सवाल कुछ ऐसा रहने, रहने वाला है, आपको बताना है इस मैच में मैन ऑफ द मैच कौन बनेगा। आई थिंक जो मैं पहले गिव अवे सवाल पूछे उससे थोड़ा सिंपल है, बस ऐसा रखना है नाम पूरा लिखना, ठीक है, स्पेलिंग सही लिखना और नाम पूरा लिखना, ये दो कंडीशंस रहने वाली। और मल्टीपल कमेंट्स बिल्कुल मत करना, क्योंकि आप ऐसा करते हो ना कि मल्टीपल कमेंट्स करते हो उसके बाद में डिलीट कर देते हो, पकड़े जाते हो, ठीक है, इसीलिए विनर अभी तक नहीं बने हो आप सही आंसर देके भी, तो मल्टीपल कमेंट्स बिल्कुल नहीं करना आप। बाकी वीडियो को शेयर कर दो यार, पसंद आई तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लो, और डिस्क्रिप्शन My11Circle का लिंक है वो डाउनलोड कर दो। बाकी मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।